अच्छा देखिए हम लोगों ने बावा भीम राव अंबेद कर जो हम लोगों के भगवान हैं उनको बताना चाहते थे उनको बताना चाहते थे यह हम लोगों के भगवान आप अनुसूचित जाती जन जाती और महिलाओं के लिए क्या क्या न किये हैं क्या क्या न लिखे ले और सम्विधान भी बनाए हैं सम्विधान में महिलाओं और अनुसूचित जाती को विशेश अजिकार देने का क्या है लेकिन बरतमान में मानिय निकीश कुमार जो बिहार के बुख मंतरी हैं वो महिलाओं के बारे में कितना अपसत और स्रमनाक बाते कहीं विधान सवा में वो आप लोग जानते हैं और फिर दूसरी बार हमारे ऐसे शिदूल कास के नेता जो नितीश कुमार से उमर में भी बड़ा है राजजीतिक जीवन भी उनसे लंबी है और कर सकते हैं कि क्वालिफिकेशन उन्होंने 68-79 में प्राप किया और जीतन मानि 66 में डिगरी आउनर्स के साथ आया है कहने का मतलब कि कम से कम बिधान सवा में चुने हुए छोटे बड़े कोई भी हो सभी मानिये सदसुआ करते हैं उनके परती आदर सुचक सब नितावना चाहिए लेकिन लिटीज कुमार में तुम तलांग की बातें की और कहा कि जीतन मानि को कौन कहता है कि मुख मंत्री है ये बड़ा मुख मंत्री है और आप लोगों को भी एड़ेस किया कि इनको बड़ी तरजी आप दे रहे हैं इनको तरजी देना बंद किजिए ये मुख मंत्री नहीं इनको कोई अकल नहीं है तो इस तरह से अपमानित किया गया हम समझते हैं कि वो जीतन मानि का अपमान नहीं है सभी बिहार और हिंदुस्तान के जो डलिक लोग हैं उनका अपमानून होने किया एक राज का मुख मंत्री जो तेरा क्रोर जनता का परतिनिधित्व करते हैं और उनके मुखार भिंड से ये सारी बातें जो आई ओ जिस्चित रुप में विशार दिये हैं और जीतन मान जी क्या बहु रहा था और लोग कहते हैं हमारे और भाजपा के बढ़े नेता बोलेंगे कि जो आरचन समंधी बील लाया और कोटा बढ़ाने की बील लाया अन्बीशन में भी हम लोग सब एक मत्र से उसको पारित किया समर्थन दिया तो फिर उसमें विरोज की कौन बाते आती है सिर्फ हमने ये कहा कि बावा भीम राव अंबेत कर जब समिधान लागु करने की बात हुई और अरचन देने की बात हुई तो उन्हें कहा था कि दस वर्षों में समिक्षा होनी चाहिए हुजूर आप 18 ब्रस ब्यतित कर दिये आपके छोट बड़े भाई भी 15 ब्रस मुक्ष मंत्री में रहे आखिर क्यों नहीं इसका समिक्षा हुआ और हम बताते हैं कि 16% कोटा हमको होना चाहिए था अगर आज जात किया जाएगा तो वो 7 या 8% से जारा नहीं है दूसरी बात हमने बोला कि यहां के जो पदादिकारी हमारे सिडूल कास्ट के हैं उनके लिए 1971 में ही रोश्टर लागू है और रोश्टर लागू होने को उपरान 16% परमोशन में आरक्षन मिलना चाहिए लेकिन आज हमारे सिडूल कास्ट और सिडूल टाइब्स के पदादिकारियों के गिंती अगर की जाए तो 3.7% उनका अपरतर नहीं है एक केक सतावधी में पुरा होगा मानने है मुखमंती जी हमको यह बताएए और इसकी समिशा कीजिए इसके लिए आयोग बनाएए और कोई कार्ज करम अपनाएए इतने ही कहने पर भड़क गए कि इसको कुछ आता है इसको हमने मुखमंती बनाया हम करते हैं कि आपको भाजपा ने मुखमंती बनाया आप भाजपा को धोखा दे करके अब आप राज़त में आया है राज़त ने मुखमंती बनाया आप कहां मुखमंती बने हैं आप भी त तो इसी तरह से धुलमूल निती करकर करकर पल्टू राम बनकर करकर आज सत्ता में हैं। और जीतर मांजी को आप अपना सभाब से नहीं बनाया था। आप समझाता है कि जीतन मांजी अनुसुची जाती में भुईया मुसर का लोग है अब भुईया मुसर लोग बहुत सीधा होता है हम इसको बना देंगे तो जो कहेंगे वो करेगा क्योंकि 2014 में चुनाव जब हार गए तो स्ब जगा से थूठू होने लगा कि आप रिश्टिफात हो इस्टिफात हो तो इस्टिफात नदे करके एक ऐसे मुलाइम आदमी को बनाने का कोशिस किया कि जो वो कहें वो करें और दो महिना तक सत्मूच में हमने किया बाद में आप ही लोग ने कहा कि जितन माजी रवारस टेंप है जितन माजी रिमोट से चलता है तब फिर हम अपना काम शुरू किया तो उनका पेट में दर्ध होने लगा बहुत सारी बातें किया है वो आपके सामने है और आज बावा भीम रावा मेदकर के चरनों में अपना मालाज पहना करके और हम लोग रिकॉंसायल करना चाहते थे कि बावा हम लोग क्या करें